दिल्ली के cm arvind kejriwal को supreme court से झटका, अंतरिम जमानत 7 दिन बढ़ाने की याचिका पर तुरंत सुनवाई से इनकार। पटना कॉलेज छात्र की हत्या पर बीजेपी प्रवक्ता कुंतल कृष्ण ने नीतीश सरकार के सुशासन पर सवाल उठाए, धमकी दी अगर जल्द न्याय नहीं मिलेगा तो समाज खुद करेगा न्याय। पश्चिम बंगाल की सीएम ममता बनर्जी ने दिया खेला होबे का नारा, कहा अगर हम बंगाल से सीपीएम को उखाड़ सकते हैं तो बीजेपी को भी उखाड़ फेंकेंगे। आरजेडी प्रमुख लालू यादव का पीएम मोदी पर सीधा हमला, कहा मोदी जी खुद को अवतार बताने लगे हैं, इसका मतलब है कि वो जाने वाले हैं, 4 जून को हमारी ही सरकार बनेगी। आखिरी चरण के रण से पहले पीएम मोदी ने कांग्रेस पर हमला बोला, कांग्रेस के घोषणा पत्र में मुस्लिम लीग की छाप, ये बात कही। पीएम मोदी ने कहा कि कांग्रेस ने संस्थाओं से आरक्षण को खत्म किया, संविधान की पीठ में छुरा घोंपा, आरोप लगाने के लिए झूठ का सहारा लिया। आखिरी चरण में पीएम मोदी ने झोंकी ताकत, आज झारखंड के दुमका, बंगाल के बारासात और जाधवपुर में रैली करेंगे, उत्तर कोलकाता में रोड शो होगा। यूपी के गोरखपुर में सीएम योगी आदित्यनाथ ने रैली की, सीएम ने बीजेपी उम्मीदवार रवि किशन के लिए जनता से समर्थन मांगा। गृहमंत्री अमित शाह ओडिशा में दिखाएंगे दम, भद्रक, जजपुर, जगत सिंहपुर में जनसभा को संबोधित करेंगे। जेपी नड्डा आज तूफानी दौरे पर हैं, हिमाचल प्रदेश में 3 रैलियां करेंगे, किन्नौर, मंडी, शिमला में प्रचार करेंगे। काशी में आज राहुल गांधी, अखिलेश यादव की साझा रैली होगी, अजय राय के लिए वोट अपील करेंगे। यूपी में ओवैसी करेंगे प्रचार, मिर्जापुर, वाराणसी में पल्लवी पटेल के साथ मिलकर प्रत्याशियों के लिए वोट मांगेंगे। आज हिमाचल के दौरे पर रहेंगी प्रियंका गांधी, बड़सर में रोड शो करेंगी। कांग्रेस अध्यक्ष खड़गे अमृतसर में प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, रैली को भी संबोधित करेंगे। वाराणसी में जेपी नड्डा बोले 4 जून को पीएम मोदी तीसरी बार सरकार बनाने वाले हैं। अमित शाह का विपक्ष पर प्रहार, बोले 4 जून को हार के बाद राहुल प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे, ईवीएम पर ठीकरा फोड़ेंगे। गाजीपुर में अखिलेश यादव का दावा, बोले सत्ता में बैठे लोग भी जान गए हैं, 4 जून के बाद उनकी सरकार नहीं बनने वाली है। तेजस्वी यादव का पीएम मोदी के जेल भेजने वाले बयान पर पलटवार, बोले पीएम जेल भेजने की देते हैं गारंटी, हम नौकरी देने की। यूपी के गाजीपुर में अखिलेश की रैली, 4 जून के बाद अग्निवीर जैसी योजना खत्म होगी, ये बात कही। सरकार बनने पर युवाओं को देंगे पक्की नौकरी। अग्निवीर योजना पर अनुराग ठाकुर ने कहा कांग्रेस भय भ्रम फैलाना बंद करे, अग्निवीर में है जॉब की गारंटी। ममता बनर्जी ने 1 जून को होने वाली इंडिया अलायंस की बैठक में शामिल होने से इनकार कर दिया, तूफान मतदान का हवाला दिया।
राजस्थान में ओबीसी आरक्षण को लेकर घमासान। ओबीसी कोटे में 14 मुस्लिम जातियों को दिए जाने वाले आरक्षण की समीक्षा करेगी सरकार। 14 दिन की न्यायिक हिरासत में भेजे गए मेरठ शहर विधायक हाजी रफीक अंसारी। 1995 के एक मामले में जारी हुआ था गैर जमानती वारंट। गुजरात के राजकोट की अदालत ने टीआरपी गेमिंग जोन अग्निकांड मामले में गिरफ्तार 3 आरोपियों की पेशी हुई। कोर्ट ने 14 दिन की पुलिस रिमांड पर भेजा। दिल्ली के बेबी केयर हॉस्पिटल में हुए अग्निकांड का मामला, दोनों आरोपी नवीन आकाश को 30 मई तक पुलिस रिमांड पर भेजा गया। राजकोट गेमिंग जोन हादसे में एक और गिरफ्तारी, पुलिस ने आरोपी धवल कुमार को अबू रोड से गिरफ्तार किया। गेमिंग जोन हादसे में बड़ी कार्रवाई, मामले में 6 अधिकारियों को निलंबित करने का आदेश। हादसे में 4 बच्चे सहित 28 लोगों की हुई थी मौत। इंडिगो की फ्लाइट में बम की खबर से हड़कंप, रनवे पर रोका गया प्लेन, दिल्ली से वाराणसी जा रहा था विमान। मिजोरम के आइजोल में पत्थर की खदान ढहने से 7 लोगों की मौत, लगातार बारिश से हादसे, राहत बचाव का काम जारी। असम में दिखा चक्रवाती तूफान रिमल का असर, भारी बारिश के बीच तेज पानी में बहा सड़क का हिस्सा, बारिश के बाद नदियों का जलस्तर बढ़ा। राजस्थान के सिरोही में बस और ट्रेलर में जोरदार भिड़ंत, दोनों वाहन बुरी तरीके से क्षतिग्रस्त, हादसे में कई लोग घायल, क्रेन की मदद से हटाए गए वाहन। दिल्ली डिपो पर खड़ी बस दूसरी बस को टक्कर मारती नजर आई, दोनों बस बुरी तरीके से क्षतिग्रस्त हुई, बस से उतर रहे सभी यात्री सुरक्षित। केदारनाथ धाम की यात्रा ने कीर्तिमान रचा, महज 18 दिन में 5 लाख से ज्यादा यात्रियों ने बाबा केदार के दर्शन किए। आम के शौकीन लोगों के लिए अच्छी खबर, बाजारों में आने वाला है लखनऊ का मलिहाबादी दशहरी आम। लखनऊ से दिल्ली के लिए आम का पहला कंसाइनमेंट रवाना। मध्य प्रदेश के छतरपुर में भी प्रचंड गर्मी, सुबह होते ही आग उगलने लगता है सूरज, घरों से बाहर निकलना मुश्किल। मानसून को लेकर मौसम विभाग का बयान, अगले 5 दिन के भीतर केरल में मानसून की दस्तक होगी। देश के ज्यादातर राज्यों में अभी गर्मी से राहत की उम्मीद कम, उत्तर पश्चिम भारत में अगले 3 दिन तक जारी रहेगी हीट वेव। राजधानी दिल्ली में जारी है हीट वेव, गर्मी दूर करने के लिए तरह तरीके के जतन कर रहे हैं लोग। राजस्थान के चूरू में तापमान 48 डिग्री के पास पहुंचा, गर्मी दूर करने के लिए तरह तरह के इंतजाम कर रहे हैं लोग। राजस्थान के पिंक सिटी जयपुर में भी गर्मी का सितम, लू लगने की वजह से सड़कों पर सन्नाटा पसरा। हिमाचल प्रदेश के पहाड़ी इलाकों में भी भीषण गर्मी, ऊना में 44 डिग्री के पार तापमान।